So hello everyone, welcome back to new video. So friends, आज की वीडियो में बताने वाला हूँ how to fold engineering drawing sheet, यानी Engineering Drawing sheet ko kaise आपको मोड़ना है, क्योंकि बहुत से कॉलेजों में बोला जाता है कि आप लोग को drawing sheet को फोल्ड करके लाना है, यानी कि मोड़ करके लाना है। तो चलते हैं, मैं स्टार्ट करता हूँ, आपको मैं बता देता हूँ कि कैसे आपको फोल्ड करना है। तो ये जो कि आपका Engineering Drawing sheet है, आपको इसको फोल्ड करने के लिए सबसे पहले मैं बता दूँ कि आपको राइट साइड जो कि टाइटल बॉक्स होता है, जो कि इस प्रकार देख सकते हैं, यहाँ पर टाइटल बॉक्स है। आपको सबसे पहले Engineering Drawing sheet को दो बराबर भागों में बांट लेना है, जो कि हाफ कर लेना है कुछ इस प्रकार से। हाफ करने के बाद जो जिस साइड आपको टाइटल बॉक्स है उस साइड का भी हाफ कर लेना है, जो कि ये देख सकते हैं, इसका भी मैं हाफ कर लेता हूँ। जिस साइड मेरा टाइटल बॉक्स है तो इसका भी मैंने हाफ कर लिया, जो कि इस प्रकार देख सकते हैं, हाफ का हाफ हो गया। उसके बाद आपको लेफ्ट साइड से 21 सेंटीमीटर यानी 210 एम एम आपको मोड़ना है, फोल्ड करना है। तो यहाँ पर ये देख सकते हैं यह स्केल है और 21 सेंटीमीटर आपको यहाँ पर आ जाता है। तो मैं यहाँ से आपको कॉर्नर से जो कि 21 सेंटीमीटर लेंथ ले लेता हूँ और मैं यहाँ पर मार्किंग भी कर देता हूँ। तो ये यहाँ पर जो कि 21 सेंटीमीटर हो गया और ऊपर से भी मैं मेजर कर लेता हूँ ताकि लेंथ में कुछ गड़बड़ ना हो। तो यहाँ पर मैंने 21 सेंटीमीटर ले लिया और इसको सबसे पहले हमको फोल्ड कर लेना है, यानी मोड़ लेना है। कुछ इस प्रकार आप मोड़िएगा, ये जो कि आपको फोल्ड हो गया, यानी मुड़ गया है जो कि इस साइड। अब उस, उसके बाद क्या करना है, आपको पेज को उलट देना है, पूरा उलट देना है। आप जिस साइड से आपको 21 सेंटीमीटर लिए थे उसको भी मोड़ देना है उसी साइड से। जैसे यहाँ पर मैंने 21 सेंटीमीटर लिया था तो 21 सेंटीमीटर मोड़ दिए हैं। अब मेरा जितना भी बचा है उसको लेफ़्ट साइड और राइट साइड से 18-18 सेंटीमीटर हमको फिर से फोल्ड करना है। तो लेफ़्ट साइड से मैंने देख लेता हूँ, तो ये जो कि यहाँ पर देख सकते हैं 18 सेंटीमीटर है, कुछ इस प्रकार देख सकते हैं 18 सेंटीमीटर मैंने फोल्ड करता हूँ लेफ़्ट साइड और राइट साइड से। तो सबसे पहले मार्किंग कर लेता हूँ। मार्किंग करने के बाद इसको फोल्ड कर लेता हूँ स्केल रख कर। तो ये 18 साइड 18 सेंटीमीटर जो कि मैंने लेफ़्ट साइड से इसको फोल्ड किया हूँ और राइट साइड से 18 सेंटीमीटर करना है, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं 18 सेंटीमीटर यहाँ पर आ जाता है। तो 18 सेंटीमीटर मैं यहाँ से भी कर लेता हूँ मार्किंग। मार्किंग करने के बाद इसको फोल्ड कर लेना है।
तो ये मैंने जो कि मार्किंग कर लिया हूँ, इसको फोल्ड करता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने अट्ठारह अट्ठारह सेंटीमीटर फोल्ड कर लिया। उसके बाद आपको क्या करना है, जो बीच में बच गया है उसको सबसे पहले यहाँ पर आपको इस तरह से मोड़ कर और जो बीच वाला है उसको सबसे पहले अंदर की ओर पुशअप करना है। तो मोड़ने के बाद आपको इस तरह से कुछ दिखेगा, जो कि आपको टाइटल बॉक्स केवल दिखेगा। यही आपको मेन होता है। आपको जो भी प्रोफेसर रहेंगे ये आपको देखेंगे। और ये जो कि बच जाता है आपको तीन सेंटीमीटर यानी कि तीस तीस एम एम आपको बच जाता है। यदि नहीं बचता है तो आपको फोल्ड करना गलत हो गया। तो मैंने दिखा देता हूँ कि तीन सेंटीमीटर हुआ है या नहीं। तो मेरा यहाँ पर जो कि देख सकते हैं ये मेरा तीन सेंटीमीटर है, तो तीन सेंटीमीटर देख लेता हूँ। देख सकते हैं मेरा जो कि तीन सेंटीमीटर बचा हुआ है यानी कि तीस एम एम। तो ये मेरा जो कि सही फोल्ड किया हुआ है। आपको जब भी प्रोफेसर देखेंगे तो इस तरह से, इसका कारण है कि जब भी आप ले जाते हैं प्रोफेसर से चेक करवाने तो आपको ये टाइटल बॉक्स दिखेगा। फोल्ड करने का मतलब हो गया बहुत सा जो कि सीट जमा हो जमा करना होता है, इसीलिए फोल्ड किया जाता है। और इसको सबसे पहले इसको दिखना होता है तो बहुत आसानी से इसको कर लिया जाता है। यहाँ पर देख सकते हैं ये वाला और ये पोर्शन को, यहाँ पर ये पोर्शन और ये पोर्शन को खींचते हैं तो पूरा खुल जाता है इस तरह से। तो यही था फोल्ड करने का, आप लोग इसी प्रकार कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलते हैं। Thank you so much friends.